कुछ प्रेगनेंसीज़ तो ऑलरेडी हाई रिस्क प्रेगनेंसीज़ होती हैं। हाई रिस्क pregnancy वो वाली होती हैं, ये कह लें ये जिनको ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है, जिनको ज़्यादा टेस्ट की ज़रूरत होती है, जिन्हें ज़्यादा विजिलेंटली देखना पड़ता है, ये वो वाली प्रेगनेंसीज़ होती है जिनका ऑलरेडी जो पिछला जो रिजल्ट्स होते हैं वो इतने अच्छे नहीं होते। या तो बेबी की डेथ हो गई होती है, या बेबी सर्वाइव नहीं करते हैं, मिसकैरेज हो जाता है, ब्लीडिंग हो गई है, बहुत सारे ऑपरेशंस हो गए हैं, ऑलरेडी कोई मेडिकल प्रॉब्लम चल रही थी, ऑलरेडी कोई इशू था, थायराइड है। अगर शुरू के 15 से 20 हफ्तों के दरमियान कह लें शुरू के 5 महीनों में ब्लीडिंग हो रही है तो मिसकैरेज का डर होता है कि ये हमल ज़ाया हो जाएगा, या फिर हमें ये देखना होता है कि अच्छा आवल अपनी ठीक जगह पर है, बाज़ दफ़ा आवल नीचे की साइड पर होता है जो कि बाद में ऊपर चला जाता है जैसे जैसे pregnancy ग्रो करता है, तो ये इशू भी शायद हो सकता है। ज़्यादा ख़तरनाक ब्लीडिंग होती है जब आपको बाद में यानी 7वें महीने, 8वें महीने या 9वें महीने की जो ब्लीडिंग होती है वो ज़्यादा ख़तरनाक हो सकती है। वो दो वजूहात की बिना पर होती है। एक तो होता है कि आवल फट जाए, जिसे एब्रप्शन कहते हैं, ये काफ़ी ख़तरनाक कंडीशन है, इसमें ब्लीडिंग के साथ पेशेंट बहुत ज़्यादा पेन भी फील करता है। और दूसरी होती है जो आवल नीचे होने की वजह से होती है। दोनों सूरतों में आपको इमीडिएटली डॉक्टर को राब्ता करना है। अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम बात करेंगे कि pregnancy के वार्निंग साइंस क्या हैं। जैसे मैं हमेशा से कहती आई हूँ कि pregnancy जो है वो नॉर्मल होती है, ये फिजियोलॉजिकल कंडीशन है, ये कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं है। लेकिन कभी-कभी हमें इसके लिए ज़्यादा विजिलेंट होना पड़ता है, हमें ज़्यादा केयरफुल होना पड़ता है और कुछ ऐसे साइंस एंड सिम्टम्स होते हैं, कुछ ऐसी अलामात होती हैं कि अगर वो आपको पेश आ रही हूँ तो डेफ़िनेटली आपको फौरी तौर पर अपने डॉक्टर से राब्ता कर लेना चाहिए। वो क्या ऐसी अलामात हैं? हम trimester wise चलते हैं कि फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर में क्या हो सकता है, सेकंड ट्राइमेस्टर में क्या प्रॉब्लम हो सकती है, या थर्ड ट्राइमेस्टर में ऐसी क्या प्रॉब्लम हो सकती है जो कि हम वार्निंग साइंस ले रहे हैं कि अच्छा ये चीज़ हो गई है तो डेफिनेटली आपको डॉक्टर को ज़रूर बताना है। कुछ प्रेगनेंसीज़ तो ऑलरेडी हाई रिस्क प्रेगनेंसीज़ होती हैं। हाई रिस्क pregnancy वो वाली होती हैं, ये कह लें ये जिनको ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत होती है, जिनको ज़्यादा टेस्ट की ज़रूरत होती है, जिन्हें ज़्यादा विजिलेंटली देखना पड़ता है, ये वो वाली प्रेगनेंसीज़ होती है जिनका ऑलरेडी जो पिछला जो रिजल्ट्स होते हैं वो इतने अच्छे नहीं होते। या तो बेबी की डेथ हो गई होती है, या बेबी सर्वाइव नहीं करते हैं, मिसकैरेज हो जाता है, ब्लीडिंग हो गई है, बहुत सारे ऑपरेशंस हो गए हैं, ऑलरेडी कोई मेडिकल प्रॉब्लम चल रही थी, ऑलरेडी कोई इशू था, थायराइड है, जैसे शुगर है, ब्लड प्रेशर है, किडनी का मसला है, जिगर की बीमारी है, कोई लिवर के इश्यूज़, तो ऐसे तो ये तो ऑलरेडी डायग्नोज्ड है ना, इन्हें तो हमें ऑलरेडी पता होता है। और ये तो शुरू से ही जो आपका डॉक्टर होता है वो आपको बता देता है कि इस pregnancy में ये complications आपको पेश आ सकती है। सो इस लिहाज से आप इस pregnancy को लेके चल रहे होते हैं। लेकिन अगर फ़र्ज़ करें कि एक pregnancy एक नॉर्मल तरीके से स्टार्ट हुई है लेकिन उसमें आगे प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गई हैं, तो ऐसे कौन से वार्निंग साइंस हैं जिस पर आपको फौरी तौर पर डॉक्टर को बताना है। नंबर 1 पे तो ये है कि अगर आपको ब्लीडिंग हुई है, अब ब्लीडिंग किसी भी ट्राइमेस्टर में हो जाए, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, सेकंड में, थर्ड में, यानी 9 महीने में कभी भी अगर आपको ब्लीडिंग हो रही है, स्पेशली अगर वो ज़्यादा है, हैवी है, तो फौरी तौर पे जो है वो आपको अपने डॉक्टर को बताना बहुत ज़रूरी है। अब ये ब्लीडिंग पेन के साथ भी हो सकती है और पेन के बगैर भी हो सकती है। अगर शुरू के 15 से 20 हफ्तों के दरमियान, कह लें शुरू के 5 महीनों में ब्लीडिंग हो रही है, तो मिसकैरेज का डर होता है कि ये हमल ज़ाया हो जाएगा, या फिर हमें ये देखना होता है कि अच्छा आवल अपनी ठीक जगह पर है, बाज़ दफ़ा आवल नीचे की साइड पर होता है जो कि बाद में ऊपर चला जाता है जैसे जैसे प्रेगनेंसी ग्रो करता है, तो ये इशू भी शायद हो सकता है। लेकिन जब कभी भी ऐसा कोई एपिसोड होता है, स्पेशली अगर पेन के साथ हो रहा है, तो बहुत ज़रूरी है कि आप फौरी तौर पर एक अल्ट्रासाउंड करवा के ये देख लीजिए कि बच्चे की हार्ट बीट प्रेजेंट है कि नहीं है और क्या इशू है। उसके बाद आपका डॉक्टर आपको गाइड कर सकता है, कुछ ऐसी दवाइयाँ दे सकता है जिससे ब्लीडिंग रुक जाएगी, ये रुक जाएगी या कम हो जाएगी या मैनेज हो जाएगी। अक्सर प्रेगनेंसीज ऐसी देखी गई जिसमें शुरू में ब्लीडिंग होती है लेकिन वो सक्सेसफुल एंड उसका होता है और एक हेल्दी आउटकम होता है। ज़्यादा ख़तरनाक ब्लीडिंग होती है जब आपको बाद में, यानी 7वें महीने, 8वें महीने या 9वें महीने की जो ब्लीडिंग होती है वो ज़्यादा ख़तरनाक हो सकती है। वो दो वजूहात की बिना पर होती है। एक तो होता है कि आवल फट जाए, जिसे एब्रप्शन कहते हैं, ये काफ़ी ख़तरनाक कंडीशन है, इसमें ब्लीडिंग के साथ पेशेंट बहुत ज़्यादा पेन भी फील करता है। और दूसरी होती है जो आवल नीचे होने की वजह से होती है। दोनों सूरतों में आपको इमीडिएटली डॉक्टर को राब्ता करना है। इसके अलावा वार्निंग साइंस क्या हो सकते हैं? अगर आपको बहुत शदीद सरदर्द है और उसके साथ अगर आप अपना ब्लड प्रेशर चेक करते हैं और वो भी ज़्यादा है, ब्लड प्रेशर ज़्यादा है कि साथ कोई भी अलामत नहीं है, तो भी आपको डॉक्टर को बताना है। इसके अलावा अगर आपकी विजन ख़राब होना शुरू होगी, आंखों के आगे कह लें कि आपको सही दिखाई नहीं दे रहा, उस सूरत हाल में भी। इसके अलावा बहुत शदीद अगर मतली की शिकायत हो जाए, अगर आपसे कुछ भी खाया पिया ना जा रहा हो इस सूरत हाल में, या फिर आपके जैसे कि बहुत ज़्यादा आप एक्सट्रीम जो है वो थकावट फ़ील करना शुरू कर रहे हैं, या आपको अपनी तबीयत में बहुत ज़्यादा बेचैनी महसूस होना शुरू हो जाए, इस सूरत हाल को भी आपको अपने डॉक्टर से राब्ता कर लेना चाहिए। इसके अलावा जो आपके वार्निंग साइंस आते हैं, जैसे कि यानी तो हमने ब्लीडिंग पे बात की है और हमने कहा कि अच्छा सर दर्द या ब्लड प्रेशर इससे रिलेटेड, इसके अलावा अगर आपको इन्फेक्शंस हो रही हैं, जैसे कि बार बार यूरिन की इन्फेक्शन हो रही है और उसके साथ आपको पेट के ऊपर वाले हिस्से में भी दर्द महसूस होना शुरू हो गई है, स्पेशली बैक साइड पर, तो वो भी सीवियर इन्फेक्शन को इंडिकेट कर सकती है। सिमिलरली अगर आपका जो डिस्चार्ज है वो मुसलसल रहता है और उसमें बहुत बुरी स्मेल आ रही है या बहुत शदीद खारिश हो रही है, इस सूरत हाल में भी डॉक्टर को राब्ता कर लेना चाहिए, क्योंकि वो उसकी मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब कर देते हैं। अगर ये इन्फेक्शन बहुत लंबे अरसे के लिए रहती हैं तो इवन मिसकैरेजेस या वक्त से पहले डिलीवरी का भी सबब बन सकती हैं। इसके अलावा अगर आप में खून की शदीद कमी आ जाती है, जैसे कि आपका एच बी कह लें कि 9 से कम आ जाता है, तो ये शदीद कमी में आ जाता है। 11 से 9 के दरमियान भी कम है, लेकिन 9 से अगर नीचे है तो भी फौरी तौर पर चाहिए कि आप अपने डॉक्टर को बताइए। इस ये वाले पेशेंट जिनमें खून की कमी होती है, ये बहुत ज़्यादा थकावट महसूस करते हैं, कोई काम नहीं कर पाते हैं और उनके दिल की धड़कन भी बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। अगर आपको वैसे ही जैसे पैल्पिटेशंस बहुत ज़्यादा फील होना शुरू हो गई हैं, बहुत लिथार्जिक हैं, या आपको दिल पर बोझ या दर्द महसूस होता है और ये फ़र्स्ट टाइम pregnancy में हो रहा है, तो भी बेहतर है कि आप अपने डॉक्टर से राब्ता कीजिए ताकि बर वक्त आपका तशख़ीस हो सके, बर वक्त इलाज हो सके। बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं pregnancy में जो टाइमली डायग्नोज हो जाएँ तो मदर और बेबी दोनों को सेव किया जा सकता है। स्पेशली अगर आपको ये कोई न्यू ऑनसेट है, कोई नई चीज़ डेवलप हो रही है, कोई ऐसी चीज़ जो पहले नहीं थी और अचानक आप महसूस करने लगे हैं, ऐसी सूरत हाल में फ़ौरी तौर पर डॉक्टर को बताइए। अगर आपका ब्लड प्रेशर पहले से एकदम शूट कर जाता है या अगर आप शुगर चेक करवाते हैं और वो ज़्यादा हाई आ रही है, ये सारी अलामात जो हैं ये वो हैं जिसमें आपको और आपका बच्चा दोनों ही एट रिस्क होते हैं। सो बेहतर है कि जितनी जल्दी राब्ता कर लें उतना ही बेहतर है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। आपका बहुत शुक्रिया।